हेलो जी गुट मॉर्निंग जी और कैसे हैं आप तो फ्रेंज इदर जी आज है बच्चों की प्रिपरेशन होली डे और वैसे बच्चों की एक्जाम चल रहे हैं फाइनल और वैसे वी एक एक्जाम हो गया था स्टार्ट फोर को और अभी वैसे होली करके भी बच्चों की बच्या दूटयान दीए है दो तिन दिनकी तो जी इदर मैं बच्चों को वसधा अचुछор बच्च्य उठ चुके हैं golpe मी रहे हुए मैं तो जी मा को हाज को कर लाना हैं काफी बच्चे दग्र जीसकर रहे थे तो एक बार सोड़ा समय पहले ले आई थी तो आज चलो मैं क्या चलो ये काम कुम करके breakfast करवाकर और फिर market जाती हूं तो इधर जी देखिए आलू की पिठी बनाई है और कितनी देखने में देखिए कितनी अच्छी लग दिया है मैंने चोपर में जो प्याज दर्क वगरा है ना छोटा छोटा वो मतलब बड़ा बड़ा चोप करके इसके अंदर डाल दिया और यह देखिए याट्टा मेने गुंदा है दूद में जसमें आपको अगली वीडियो में भी बताया था तो थूड़ आसा उसमें गुंदने से क्या होता है फ्रेंस रोटियां भी वाइट वाइट से बनती है और काफी सोफ्ट बनती है तो जी इ तो ऐसी होती है भाजा दड़ी में जल्दी जल्दी से बस जी सुबह सुबह दोना पड़ता है तो ये बच्चे बस लेट उठे थे ये काम मेरा सारा नाश्टे का खतम हो चुका और अब जाएंगी इनके साथ बच्चों के थोड़े से बाल से मैं अपने सुलजा लेती हू तो ये इदर लगा रही थी मैं अपने बालों पर सिरम जी और बाल देखें मेरे कैसे जाड़ों से बन रहे हैं मैंने आज बाल दोई है थोड़ा सा धही लगा कर धही ना नानी मेरे बोलते हैं कि अच्छी होती है खटी सी धही फ्रीज में पड़ी थी तो पहले थोड़ा स मैंने नारियल के देल से मालिश की थी और फिर मैंने ना जब मैंने सिर्द होया है शैम्पू करने से पहले थोड़ी सी धही लगाई है कि ते धही से बाल ना बढ़ते हैं अच्छे सही रहते हैं तो नामी एकसर बताते होते हैं मेरे तो यह देखिए और जी इधर बस ये ते भाल ना को लेकर बच्चों कहीं है वैसे तोब क्रेज दिनों दिन कमी हो रहा है ति यوहारों का इतना रहा है इनी है पर बच्चों को थोड़ा सा होता है मेरे छोटे बाले को मम्मी में नी टैंक वाली पिच्कारी लेनी है यह वो फगरा और फगरा ओर कलर भी मार्केट कितनी बरी पड़ी है तो इदर पैदल पैदल यह आगे थे मैं बड़े वाले बेटे के साथ तो देखे कलर्स कैसे लगा रखे हैं फिलाल अभी बाहर नहीं लगाए क्योंकि बहुत ज्यादा ना आज धूप थी फ्रैंस वैसे सुबह सुबह लगा देते हैं कल से श कुछ समान लेकर आई थी मैंने जैसे अब हुली पे हम दाल के भले बुले कुछ बनाएंगे और वह कुछ भी बनाना है थोड़ा सा समान है राशन अब की थोड़ा लेट होगे वैसे तो एक त्रीक को लिख देते होते हैं तो दो-चार दिन उपर भी होगे हैं तो यह बस कि इदर सारा खिलारा सा निकालूंगी और यह कुछ मैं अपना क्राफ्ट का टेफ टूप सी कटर वगरा यह भी लेकिया ही और यह दाल है कि लो ले एक बार भले और हल्वा बनाना था जी मूंग की दाल का तो वह ले यह देखिए बच्चों के क्या कुछ ऐसा प्रेस प्र बचकारी यह नॉर्मल बचकारी और यह यह इसको आप जलाएं में प्रिश्किंदर से ब्लब कलर आला दो निकलेगा यह स्प्रे पड़ी हमरे पास दो जंबो और एक छोटी आली और यह मरे बास बॉतर बूलून्स जो इंस्टेंट फूर जाते एक बारी में सारे और हमरे इसकी में अच्छे पेड़ी तो जी बस बच्चे तो ले आए खुश है अपना पूरा तो सारा जो कुछ था इदर मिल रहा था तो वो मैं ले आई जी तो फ्रेंस यह ना मैं बिस्किट वगएरा भी लेकर आई हूँ यह तो लगए अपना एक्सपेरिमेंट करने तो बस ज लारा वगेरा पानी पूनी से अभी काम करने शुरू हो जाएंगे और मोसम भी कुछ हवैस है ज्यादा एकदम से गर्मी नहीं आई हूई है तो इदर जी बस मैंने बच्चों का सारा समान उठा कर रख दिया था और मैं ना में एक यह माला बना रही थी तो आपको पता कई होगा कई हो नहीं भी होता तो मैं बताउं आपको इक ना छोटे बच्चे हैं जैसे लड़के हैं हमारे तीन हैं बड़े वाले तो ज्यदा बड़े होगे एक जेट जी का और दो मेरे तो यह बड़े वालों को तो आपनने लगी जी शर्म और चोटा मेरा चोटे वाला विक्रांथ, तो उसके लिए बस मैं एक ही बनाऊंगी, वैसे हमारी मुम्मी है ना, वो माला बनाती थी, तीन तीनो बच्चों की, तो जब होली पूझने जाते थे ना, तो जी बच्चे डाल कर जाते थे, शूब माना जाता है, उसमें जैसे बच्चों की टोफियां, बिसकि और जो कुछ मेरे को मिला शोप से तो मैं वो ले यह देखिए और मैं इनको बस एक मोटे वाले धागे में माला सी बना के परोरी हूं फिलाल मेरे पास बेर नहीं है तो सबजी वाला आएगा कोई या फिर देखती हूं जाकर हो भी मेरे को लाने पड़ेंगे वह इसमें करते हैं फिर बच्चे आपस में बाट पूट कर खा लेते हैं जैसे तो यह बनाती है मैंने माला यह है इदर बड़कुदे बनाए थे वह और यह अप्थी वगएरा तो कि लेकर जाने हैं इसमें टोफी और यह गोला चोकलेट वहरा टोफी जो कुछ मर्जी आप डाल सकते अब इसमें फ्रूट में बेर डालने बाकी हैं तो अभी कोई सब्जी वाला फिलाल आया नहीं आएगा तो इसमें डालूंगी और यह देखिए यह हमने चो बनाए थे चांद सूरत से और यह पार्थी तो यह कल है जैसे अपना होली पूजन तो यह लेकर जानी है